Welcome to furniture Rayat दोस्तों, चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए शार्प गोल्ड कंपनी का track saw. दोस्तों आमतौर पर हर एक Carpenter भाई चाहता है कि मेरे पास भी track saw. दोस्तों आमतौर पर यानी कि रेंज इतनी ज़्यादा होती है, हर एक कोई Carpenter भाई इसको परचेज नहीं करता। चालीस से लेकर साठ सत्तर हज़ार तक की रेंज होती है। और दोस्तों India की ऐसी पहली कंपनी है जो से यानी कि track saw को इतने कम प्राइस में लेके आई है, यानी कि हर एक Carpenter भाई इसको परचेज कर सकता है। दोस्तों इसके अंदर तीन काम होते हैं, एक तो जो track saw का काम करता है, और दोस्तों एक जो टेबल सो का काम करता है, और एक जो हैंड कटर का काम करता है। और दोस्तों जो सा गिववे का लाइक का टारगेट रखा वो मैंने पाँच हज़ार का रखा। जब हमारे इसमें पाँच हज़ार का लाइक टारगेट पूरा हो जाएगा तो हम कंप्यूटर द्वारा गिववे निकालेंगे। दोस्तों एक मैं आपको बार बार रिक्वेस्ट करता हूं कि जो सी नई ऑडियंस आती है वो क्या करती है, चैनल पर आके वीडियो देख के चली जाती है, ना तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करती है ना वीडियो को लाइक करती है। दोस्तों उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करो और वीडियो को भी लाइक करो, हो सकता है आप भी इसके विनर हो सकते हो। और दोस्तों इसका जो सा मैं आपको इसका प्राइस भी बताऊंगा, इसका प्राइस कितना है और आपको कहाँ से परचेज करना है, जब मैं सारी चीज़ें आपको बताऊंगा। आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, शुरू से लेकर एंड तक आपने वीडियो में बने रहना। चलो इसकी अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन का बटन दबाएं हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों शार्प गोल्ड बॉक्स के अंदर ये हमें एक वारंटी कार्ड मिलता है जिसके अंदर छः महीने की वारंटी होती है। ये कभी भी आप मशीन वगैरह परचेज करो तो डीलर से आप डेट भी भरवा लो, अपना उसके नाम और पता वगैरह होना चाहिए जिसके अंदर आपको दिक्कत ना हो वारंटी के लिए। और दोस्तों दो हमें इसके साथ ये की मिलती हैं दो, जिसकी मदद से हम यानी कि कटर के ब्लेड को भांजा खोल सकते हैं। और दोस्तों एक हमें इसके साथ फैंक्स मिलती है, यानी कि वुड वगैरह को कटिंग वगैरह करने के लिए कितने में आपने काटनी है ये उसके लिए आते हैं। और जिसके ऊपर इन्होंने क्रोम कर रखा है और यहाँ पर दोस्तों इन्होंने ब्लैक कलर के साथ पाउडर कोटिंग कर रखी है और नीचे फिंगर्स के लिए जगह दे रखी है। कल को आपको कम भर्ती करना, खींचना हो इसको फैंक्स को, तो आप इसको खींच सकते हो। और दोस्तों ये हमारे पास है इनका track saw है। और दोस्तों देखने में काफ़ी खूबसूरत है, जैसे इन्होंने इन्होंने कलर कर रखा है, यहाँ पर ब्लैक कर रखा है, बॉडी जो थी प्लास्टिक की है। और दोस्तों जो से इन्होंने कलर कर रखा है हैमर टोन कलर कर रखा है। और दोस्तों इसकी जो सी बेस प्लेट है काफ़ी हैवी ड्यूटी है, यानी कि अल्मोनियम है ये, यानी कि कभी तो आपकी टेढ़ी नहीं होगी। और राइट एंगल जो सा है बिल्कुल आपका परफेक्ट रहेगा। आमतौर पर जितने भी हम कटर वगैरह इस्तेमाल करते हैं, यानी कि वैसे तो राइट एंगल में दिखाते हैं, उनकी प्लेट इतनी कमज़ोर होती है, या तो हमें इस जगह पैकिंग देनी पड़ती है, इस जगह हमें पैकिंग देनी पड़ती है राइट एंगल करने के लिए। जब हम राइट एंगल में काटने की कोशिश करते हैं वो टेढ़ी मेढ़ी प्लेट हो जाती है, यानी कि एक तो इसकी बेस प्लेट बहुत ज़्यादा हैवी ड्यूटी है। और ट्रैक के लिए ये देखो इन्होंने ये ट्रैक बना रखा है, यानी कि इसकी मदद से ये ट्रैक पर कटिंग होगी। तो ये भी मैं बताऊंगा ये किस तरीके से काम करेगा।
और दोस्तों इसके अंदर जो सा ब्लेड आता है वो अपना पाँच इंची का आता है, यानी कि पाँच इंची के ब्लेड में ये है यानी कि आप डेढ़ इंची तक का बोर्ड की आप कटिंग कर सकते हो। आमतौर पर जो से आपके पास ब्लेड रहते हैं जैसे टाइल काटने के वो चार इंची का ब्लेड आता है, तो इसके अंदर पाँच इंची का ब्लेड आएगा। और दोस्तों इसके अंदर जो सी इन्होंने बैंडिंग कर रखी है, ये कॉपर बैंडिंग है। इसके अंदर जो सी हमें इसके इसके साथ वायर मिलती है, ये भी कॉपर वायर है, कम से कम दो मीटर से ऊपर इसकी वायर मिलती है। और दोस्तों इसके कार्बन ब्रश कंपनी ने बाहर से लगा रखे हैं, यानी कि आपको पूरा इसको नहीं खोलना पड़ेगा, बॉडी नहीं खोलनी पड़ेगी, नहीं तो हमसे फिट नहीं होती। ये बहुत अच्छा दे रखा है। पीछे इन्होंने एक विंडो सी दे रखी है जिसके जरिए यानी कि इधर से मोटर हमारी ठंडी रहती है, कभी भी क्लोज नहीं होनी चाहिए, यानी कि बुरादा वगैरह आ जाए तो आप ब्रश के साथ इसको साफ कर सकते हो। यहाँ पर भी इन्होंने ब्रांडिंग कर रखी है शार्प गोल्ड की। और दोस्तों इधर से मैं आपको दिखा भी देता हूँ, ये इन्होंने शार्प गोल्ड की ब्रांडिंग कर रखी है और वुड कटर इन्होंने यहाँ पर लिखा वुड कटर और ट्रैकिंग शो है। और दोस्तों अगर हम इसके आरपीएम की बात करते हैं तो एक मिनट में ये कितनी बार ये चक्कर लगाता है, यानी कि ये तेरह हज़ार बार ये घूम जाता है। आप देखो इसका, अगर इसकी पावर इतनी है तो इसका परफॉर्मेंस कितना ज़बरदस्त होगा। अगर इसकी वाट की बात करूं 1550 वाट है इसके। अब मैं आपको पूरा इसको वर्क करके दिखाऊंगा। पहले मैं सबसे पहले इसका ब्लेड बांधेंगे हम। दोस्तों आमतौर पर क्या होता है जब हम ब्लेड बांधते हैं इसके अंदर अपने track saw के अंदर, तो हमारा क्या होता है हमें यहाँ पैकिंग देनी देनी होती है, जैसे मैं शुरू में आपके बताया, क्योंकि बेस प्लेट बहुत ज़्यादा हल्की होती है, यानी कि कंपनी का जो भी इसके अंदर जो इन्होंने बैलेंस कर रखा है सीएनसी मशीनों द्वारा कर रखा है। ये देखो वर्ल्ड का सबसे यानी कि नंबर वन राइट एंगल है वुड पैकर का। इसके साथ मैं आपको गा के दिखाऊंगा। ये देखो बिल्कुल जीरो जीरो है, कोई ज़बरदस्ती नहीं, मैंने बिल्कुल फ्री छोड़ रखा है। ये देखिए इसका बैलेंस कितना ज़बरदस्त है, यानी कि अगर आप प्राइस सुनोगे इतने कम प्राइस में, यानी कि एक्यूरेसी है जोन सी बिल्कुल यानी कि इन्होंने परफेक्ट कर रखी है, यानी कि किसी भी यानी कि टूल या कंपनी के साथ इन्होंने इनका कंपटीशन नहीं है, अपनी जोन सी है इनकी प्रोडक्शन बहुत यानी कि परफेक्ट है। दोस्तों आमतौर पर जो हमारे हैंड कटर होते हैं इस रेंज में, उनमें क्या होता है नीचे की तरफ हमें क्या करता है प्लाई लगानी पड़ती है और हमें बार बार पट्टी ठोकनी पड़ती है। जैसे एक इंची की कोई हमने प्लाई काटनी है, बेशक डेढ़ इंची, बार बार हमें हिलाना पड़ता है। उसके अंदर का एक तो टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट होता है और हमें एक्यूरेसी एक जैसी नहीं मिलती। अगर किसी भाई का लेफ्ट राइट हाथ चलता है, यानी कि ये फैंक्स आपको इधर से भी लग जाएगी और दोनों तरफ से ये वर्क करती है, ठीक है। तो मैं इधर से कटिंग करूँगा और जितनी भी आपको बांधनी है यहाँ से आप नाप के, के मेजरमेंट करके आप इसको बांध सकते हो। जैसे ये मैंने सवा इंची पर बांध दिया, तो हम क्या करेंगे इसको टाइट कर देंगे यहाँ से, और बड़े आराम से किसी अनाड़ी को भी आप दे दोगे ना कटिंग करने के लिए, वो भी इसकी मदद से बिल्कुल जीरो जीरो कटिंग होगी। ये देखना, बस थोड़ी सी इनमें जो सी प्रॉब्लम होती है ना भाई, यही होती है जो सा इसमें सेफ्टी गार्ड नहीं होता। मैं अगर कंपनी का डायरेक्टर कोई देख रहा हो तो मैं उनसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि यहाँ सेफ्टी गार्ड होना चाहिए, पर इस रेंज में इतनी इन्होंने चीज़ें दे दी, यही बहुत हैं। ये देखिए जो सी कटिंग हुई है, एक इंची एक सूत और एक इंची एक सूत, यानी कि इसकी जो सा इसका बैलेंस है, यानी कि ये नहीं है यहाँ से कम बढ़ती है, तो बिल्कुल इसमें जो सी हुई है बड़ी परफेक्ट कटिंग हुई है। यानी कि एक तो समय की बहुत ज़्यादा बचत है और ये बिल्कुल राइट एंगल में हुई है। ये देखिए बिल्कुल राइट एंगल में हुई है। आमतौर पर क्या होता है इन कटरों के साथ, यानी कि आधा सूत भी अगर हमारा पीस बदगुनिया हो जाए तो यानी कि एक सूत के करीब हमें रंदा लगाना पड़ जाता है, जिससे साइज बड़ा कम हो जाता है। इन कटरों में क्या है, बिल्कुल परफेक्ट कटिंग होती है। दोस्तों ये टेबल, ये उनसा हमारा track saw है, ये टेबल सो का भी काम करता है। टेबल सो का कैसे करेगा, ये कंपनी ने फैंक्स दे रखी है, यहाँ पर दोनों ने स्क्रू के लिए जगह छोड़ रखी है, तो ये हम स्क्रू के साथ यहाँ पर फैंक्स को क्या करेंगे, टाइट कर देंगे अड्डे के ऊपर, तो हमारा ये टेबल सो का काम करेगा। ये देखिए जैसे मैंने स्क्रू ये इसमें टाइट कर देने, तो जो सी आप जब फैंक्स करोगे यहाँ से अड्डे के साथ बिल्कुल बराबर कर लेनी है, इसको बराबर करके हम कस देंगे यहाँ से। तो जो उनसे आपने इसके अंदर स्क्रू कसने हैं, काफ़ी अच्छी कंपनी के कसने हैं। दोस्तों जो उनसे हमारा कटर है फैंक्स में इस तरीके से स्लाइड होगा, यानी कि आपका पूरा टेबल सो का काम करेगा। जोन सा भी आपने जैसे हमें दराज वगैरह का कोई कटिंग वगैरह करनी है तो हम बड़ी आसानी से कर सकते हैं। अगर आप चाहो तो इधर की तरफ सपोर्ट वैसे दे सकते हो, वैसे ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर ये कितना कितनी लंबाई तक का आपने कितना चौड़ा इसमें आप कटिंग कर सकते हो। दोस्तों बारह इंची की कटिंग बड़े आराम से आप इसके साथ यानी कि इस फैंक्स के साथ कर सकते हो। जैसे हमें दराज वगैरह की कोई कटिंग करनी है तो बड़ी आसानी से, जैसे हम कोई प्लाई दो सूत की काटते हैं एक इंची की ग्रुप के लिए, बड़ी आसानी से हम इसके साथ वर्क कर सकते हैं। और दोस्तों सेफ्टी का आपने पहले ध्यान रखना है, अगर कोई भी Carpenter भाई को दो साल का अभ्यास हो तो उसी को मशीनों पर आने देना। कोई भी मशीन हो, यानी कि ये नहीं वगैरह इसी मशीन पर, कोई भी मशीन पर अगर वर्क करता है तो दो साल का उसको अभ्यास होना चाहिए। आप इस तरीके से कोई भी अपना यानी कि किसी भी तरीके के वुड वगैरह काट सकते हो। अब मैं आपको वुड के अंदर पताम निकाल के दिखाऊंगा। तो पाइन वुड की मैंने ले रखी वुड।
दोस्तों ये देखो पताम की क्वालिटी बिल्कुल राइट एंगल में निकला है। तो ये देखो पताम देखो कितना राइट एंगल में निकला है, बिल्कुल परफेक्ट कटिंग हुई है। यानी कि बाकी दिमाग आपका मशीन के साथ आप बेशक हजारों काम कर सकते हैं। दोस्तों फर्नीचर लाइन की काम में छोटे मोटे हमें यानी कि वुड के पीस काटने पड़ते हैं, यानी कि गुनिये में अपना पैंतालीस डिग्री में काटने पड़ते हैं। दोस्तों जैसे ये मैंने डी बना ली है, जुगाड़ बनाया, ये देखिए इस तरीके से ट्रैक की मदद से हमने क्या करेंगे, इसके साथ जैसे कोई भी हमने छोटा मोटा राइट एंगल में पीस काटना तो कटिंग बड़ी आसानी से हो जाएगी। ये देखना, आप इसके साथ डी की बेशक डी जैसी मर्जी बना सकते हैं, आप जैसे मर्जी इसके ऊपर वर्क कर सकते हैं। जैसे हमें कोई चूल का बढ़ांगा करना है, यानी कि मल्टीपर्पस आप इस ट्रैक की मदद से जो मर्जी आप काम इसके ऊपर वर्क कर सकते हैं। यानी कि एक ही यानी कि यानी कि कटर के साथ काफ़ी काम आपके हो सकते हैं। अब मैं आपको इसका ट्रैक बना के दिखाऊंगा, हम track saw के साथ कैसे हम सीधी धार की पट्टी काटेंगे। दोस्तों अब हम क्या करेंगे, track saw के लिए ट्रैक बनाएंगे। जो सा इन्होंने इसमें कटर के अंदर बेस प्लेट के अंदर जो सा ट्रैक के लिए ग्रुप दे रखा, ये 15 एम एम का है और जो सी इसकी डीप है 6 एम एम की है। हम जो सी प्लाई लेंगे ये एक्यूरेसी यानी कि 15 एम एम रहनी चाहिए, इससे लूज नहीं रहनी। अगर लूज रहेगी तो हमारा कटर ट्रैक पर सही ढंग से चलेगा नहीं। जो सी धार होगी प्रॉपर जीरो जीरो नहीं आएगी, यानी कि परफेक्शन वो तरीके से नहीं कटेगी। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, तो हमने ये 15 एम एम के लिए ये बिल्कुल भी लूज नहीं है, तो ऐसे डीप में ये 6 एम एम है तो हमने 5 एम एम ले लिया है। तो 5 एम एम इसलिए लिए, मैंने कटर में से निकाल दिया गेज में से, तो इसलिए लिया क्योंकि जिस टाइम हम इसको ट्रैक को चलाएंगे तो हमारा ये जो सा प्लेट है, बैलेंस है, ये ऐसे ऐसे नहीं होना चाहिए, एकदम बैठ जाना चाहिए। तो इसके लिए जो सा ट्रैक के लिए मैंने प्लाई लिया है, ये मैंने 12 एम एम के लिए, तो 7 इंची के करीब चौड़ी है, तो लंबाई इसकी 6 फुट के करीब है। तो लंबाई अपने आप काम के हिसाब से 7 फुट या 8 फुट ले सकते हैं। तो आगे से मैं इसको छोड़ूंगा पौने तीन इंची के करीब छोड़ के हम इसके ऊपर फट्टी लगा देंगे। फट्टी के साथ ये वाली हम ट्रैक के लिए हम जो सी 6 एम एम की प्लाई ली है, हम इसको लगाएंगे 15 एम एम की प्लाई, बिल्कुल धार के साथ बिल्कुल सीधी के मिला के लगाएंगे। हम क्या करेंगे, फ्रंट से मैंने पौने तीन इंची के करीब ये ले लिया निशान, तो यहाँ पर मैं सीधी धार की फट्टी ठोक दूंगा, तो दोनों तरफ मैं ऐसे निशान लगा लूँगा। तो ये सीधी धार की पट्टी मैंने ठोक लेनी है। तो सीधी धार की पट्टी के लिए मैंने वीडियो बना रखी है क्योंकि प्रॉपर इसको हमें जीरो जीरो साइज चाहिए होता है, यानी कि जो सी सीधी धार है बिल्कुल परफेक्ट चाहिए होती है। तो इसके ऊपर मैं क्या करूंगा, कच्ची कीले दो ठोक लूंगा, एक इधर एक उधर लगा लेंगे हम।
दोस्तों हम क्या करेंगे, track के ऊपर हल्की सी कैंडल लगा लेंगे। दोस्तों जो सा हमने ये track बनाया है ये अभी फालतू है, पहले तो ये इसके इसके अंदर जब चलेगा पहले इसकी बिल्कुल सीधी कटिंग होगी, उसके बाद ये तैयार होगा। कोई भी पीस हमने सीधी धार का काटना है। दोस्तों track saw का हमें ये फायदा है, कोई भी साइज वगैरह का हम यानी कि कोई भी पीस वगैरह काटते हैं पार्टीशन के लिए, जैसे मैं 10 इंची का काटूंगा तो प्रॉपर 10 इंची का रहेगा। और इसका फायदा क्या है, जब हम कोई भी मैके वाला पीस काटते हैं तो यानी कि इसके अंदर चिपिंग वगैरह नहीं आएगी, चिपिंग का काम बिल्कुल बंद हो जाएगा। नॉर्मल हम जब इसके विदाउट काटते हैं तो हमें क्या एक इंची ढाई सूत या तीन सूत के करीब आगे पीछे करना पड़ता है, उसके अंदर क्या होता है आधे सूत का फर्क आ ही जाता है। अगर दोस्तों इसका प्राइस आप जानोगे इतना कम है, बहुत ज़्यादा। मैं इसका प्राइस बताऊं तीन हज़ार पाँच सौ रुपये इसका प्राइस है, यानी कि पैंतीस सौ रुपये इसका प्राइस है। सामने स्क्रीन पर भी इसका प्राइस लिखा हुआ आ रहा, आ रहा होगा और कंपनी का कस्टमर केयर नंबर भी सामने नजर आ रहा होगा। यहाँ से आपने कॉन्टैक्ट करना है अगर आपने परचेज करना है। दोस्तों कटिंग होगी, अब हम इसका साइज देखेंगे। हमने दस इंची के करीब काटा है, ये देखेंगे दस का ही है जी। दोस्तों यहाँ से पूरा दस इंची साइज है, परफेक्ट है, और यहाँ से भी पूरा दस है।
और यहाँ से भी पूरा दस है, मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने इसलिए बड़ा इंची टेप लिया है, ये देखो पूरा दस है। अब मैं आपको माइके के, माइके वाले के साथ भी कटिंग करके दिखाऊंगा इसकी ट्रैक की, देखना चिपिंग नहीं आएगी बिल्कुल भी। दोस्तों अब क्या करेंगे, हमने बोर्ड में, इसमें एच डी एम आर में हमने माइका लगा रखा है, देखते हैं track saw के साथ उसमें चिपिंग आ रही है कि नहीं आ रही, क्योंकि ये वाला पीस हमारा वेस्टेज है, हमें अंदर वाला पीस चाहिए। दोस्तों वैसे तो दोनों तरफ चिपिंग नहीं आई, जो सा पीस हमारा वेस्ट था उसके अंदर भी चिप नहीं आई है, ये देखो। अब अंदर वाले पीस को देखते हैं जो सा हमें चाहिए था उसको देखते हैं क्या रिजल्ट है उसका। दोस्तों आपके सामने बिल्कुल भी चिप नहीं, देखो चिपिंग हुई नहीं। अगर मैं बगैर इसके प्लाई रख के नहीं काटता तो आपको भी पता ये चिपिंग आनी आनी थी, तो उसके लिए फिर हमें रंदा लगाना पड़ना था, उससे यानी कि साइज कम हो जाना था। तो मैके वाली धार में रंदा लगाना कितना मुश्किल है आप लोगों को भी पता ही है। तो track saw के बारे में मैंने आपको पूरी अच्छी तरीके से जानकारी दे दी है कि किस तरीके से किस किस तरीके से हमें काम हम इसके साथ कर सकते हैं। और दोस्तों इसका प्राइस क्या है वो भी मैंने बता दिया, कहाँ से आपको परचेज करना है वो भी मैंने आप लोगों को बता दिया। और दोस्तों जो सा अपना लाइक का टारगेट होता है वो जल्दी पूरा कर दिया करो। मैं चाहता हूँ कि डिब्बा टूटे फूटे ना के जल्दी आपसे, आप मैं तो चाहता हूँ कि दस पंद्रह दिन में आप लाइक का टारगेट पूरा करो, जल्दी से जल्दी आपके पास पहुंच जाए। तो दोस्तों ये आपको वीडियो कैसे लगी, अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन का बटन दबाने के बाद ऑल का बटन दबा देना, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, धन्यवाद।